क्या आपको पता है एक छोटा तीन से चार साल का बच्चा ब्लू वेल की नसों में तहर सकता है और क्या आपको पता है एलेक्जांडर दे ग्रेट को जमीन में जिन्दा दफना दिया गया था पूरा राज जानने के लिए वीडियो के साथ बने रहे है आज इस वीडियो में मैं आपको ऐसे फैट्स बताऊंगा चिससे सुनकर आपके रॉंगते खड़े हो जाएगे वेल्कम टू दे ब्राइंड न्यू एपिसोड फैट्स तो चलिए लेट्स एक्स्प्लोर पंची खुले आसमान में उड़ते हुए अच्छे लगते हैं क्या होगा अगर मैं आपको बताओ कि हर साल लाखों पंची किड़की से टक्रा कर मारे जाते हैं उड़ते वक्त वो भी सरिफ अमेरिका में हर साल 600 मिलियन से ज्यादा पंची मर जाते है खिलकी से टकरा कर तो सोचिये पुरी दुनिया में कितने पंची मरते होगे हम इंसानों के शरीर में टूटली 206 हड्या होती है और अगर हम घोडे के शरीर की बात करें तो उनके शरीर में टूटली 205 हड्या होती है देखा जाए तो घोडे इंसानों के कंपारिजन में बहुत बड़े है फिर भी उनके हड्या हमारे हड्यों से कम है हम इंसान हमारे दातों को क्लीन रखने के लिए रोज ब्रश करते है अगर हम रोज 2 मिनिट तक ब्रश करें तो हम हमारे जिंदगी के 38 दिनों तक सिर्फ ब्रश करते रहेगे मतलब अगर हम रोज का 2-2 मिनिट ब्रशिंग टाइम एर करें तो वो इक्वल होगा 38 दिनों के बराबर क्या आपको पता है गर्मियों में आइफेल्ट आवर की हाइट बढ़ जाती है ऐसा वहां की एक्स्ट्रीम हीट के वज़े से होता है आइफेल्ट आवर गर्मियों में 6 इंच तक बढ़ता है माउंट एवरेश पहाड इस दुनिया को सबसे उचा पहाड है क्या आपको पता है मधुमख्य माउंट एवरेश से भी ज़्यादा उचाई तक बढ़ सकती है मधुमख्यां 29,525 फीट तक बढ़ सकती है जो की माउंट एवरेश से भी ज़्यादा उचाई है ऐलेक्जैंडर दे ग्रेट को 32 की उमर में जिन्दा दफना दिया गया था ऐलेक्जैंडर ने अपनी जिन्दगी में कई जगों पर कबजा करके दुनिया का सबसे बड़ा सामराज डाय भी जब रगी जब ऐलेक्जैंडर बिमार थे फिर बारा दिनों के बाद उनकी मौत हो गई बारा दिन तक वो दर्द में तडबते रहे मगर छे दिने तक उनका शरीर सड़ा नहीं मतलब उनका बॉरी डीकंपोज नहीं हुआ था आज के मौडरन साइंटिस्टे मानते है कि एलेक्जांडर एक बिमारी से गुजर रहे थे जिसका नाम है गिलियन बैरे सिंड्रम वो मानते है कि जब वो मरे तब आक्चुली वो सिर्फ पैरलाइस थे उनका दिमाग चल रहा था वो सब कुछ सुन पा रहे थे बेसिकली उन्हें खौफना तरीके से जिन्दा दफना दिया गया था इस दुनिया में ऐसे शाक्स मौजूद है जो 500 सालों तक जी सकते है और वो मैच्चु और लगबग 1500 साल होने पर होते है पैंग्विन्स बहुत शान्त और क्यूट होते है अगर मैं आपसे कहूँ कि लाखो साल पहले पैंग्विन्स 6 फीट के होते थे तो क्या आप मानोगे नहीं नहीं मैं जूट नहीं बोल रहा ये सच है लगबग 40 मिलिन साल पहले ये पैंग्विन्स पाए जाते थे इसकी खोज सीमोर आइलेंड पर मिली 6 फीट लंबी पैंग्विन्स के हड्डियों से हुई इन पैंग्विन्स का वज़न लगबग 250 पाउंड्स के बराबर था क्या आपको पता है अगर हम numbers को words में लिखे तो letter A word thousand पर पहुंचने से पहले नहीं आएगा same अगर हम numbers को words में लिखे तो letter M प्लियन से पहले नहीं आएगा चैनल को सब्सक्रैब करके उस bell आइकन को प्रेस कीज़े क्योंकि इस चैनल पर आपको इंटरेसिंग वीडियो दिखने को मिलती रहेगी ब्लू वेल दुनिया के सबसे बड़े जीव है क्या आपको पता है एक छोटा इंसानी बच्चा तीन से चार साल के बीच का ब्लू वेल के नसों में तेर सकता है इसिंट इट अमेजिंग फैक्ट और अगर हम ब्लू वेल के दिल की बात करे तो वो एक कार के साइस के बराबर है अगर आप भी घर बैटे गेम खलकर पैसा कमाना चाहते हो तो फिर लुडो सुप्रेम गोल्ड आप आपके लिए है आपको एप डाउनलोड करके लॉग इन करना है फिर यहाँ पर जाकर नीचे रेफर कोड के सेक्शन में ये रेफर कोड डाल देना है आपको मैं डिस्क्रिप्शन में भी रेफर कोड दे दूगा और फिर आपको एड मनी के सेक्शन में जाकर amount 10 लिख के win 10 का promo code apply करना है जिससे आपको 10 रुपए add करने पर 20 रुपए मिलेगे फिर आप game खिलकर पैसे कमा सकते हो याँ दखना friends promo code डालना ज़रूरी है अपका link मैंने नीचे description में दे दिया है आपका favorite fat कौन सा आप मुझे नीचे comment करके बताएए अगर आपको factsit का ये episode पसंद आया तो please video को like कीजे video को दूसरों के साथ share कीजे मेरे जाने का time आ चुका है but don't worry मेरे channel पर already there सारे videos available है तो जाएए उन videos को देखिए और enjoy कीजे, soon I will be back with a new video